जानवरों के दुनिया में एहम ब्रमास में की भावना रखते हुए कुछ जीवों को दूसरे जीवों पर हावी होने की कुशिश करते हैं और तुरंट पच्टाते हुए दिखाने के लिए डीप इनफो जेक पर फिर से आपके लिए लिख रहा हैं मैंस्ट विद रॉंग ओपनेंट विडियो का पार्ट 13 मई 2022 के दोरान कैन याकिन मसाई मारा रिजों में एक शेर मरे हुई हिप्पो को तैरता देख लालच में आ गया और उसे खाने के लिए तालाब में जाकर उसकी उपर चड़ गया लेकिन विचारे की हवा उस समय टाइट हो गई जब उसने देखा कि उसकी उपर चड़ते ही तालाब में मुझूद मगर मच्छों ने हिप्पो की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया देखते ही देखते लगबग 40 मगर मच्छों ने हिप्पो को गे लिया और शीर विचारा उनके बीच फंसा रह गया काफी समय दक वहीं अटके रहने के बाद शीर ने हिम्मत दिखाई और यहां रुकर मगर मच्छों का शिकार होने के बज़एब भाग कर जोकी मुठाने का विचार बनाया खुश किसमती से शीर की हिम्मत कारगर साबित हुई और वो मगर मच्छों की उपर पैर रखते हुए उन्हें लांकर किनारे तक पहुँचने में सफल रहा बाकी यहां शीर और मगर मच्छों की बीच लड़ाई छिड़ जाती तो शीर जिन्दा बच पाता नीचे हमें कॉमन बॉक्स में जरूर गताना यह डॉक्स दो होने का पहम लेकर एक गदे को परिशान का रहे थे लेकिन सिर्फ तब तक जब तक गदे को गुसा नहीं आया और उसने एक की गुद्दी बगड़ कर एक को फेंक ना दिया मई 2022 के दोरान रोमानिया के कर्टिया डी आर्गेस में एक विक्ति अपने डॉग मारेले अलबाई के साथ वॉक्प में निकला लेकिन रास्ते में उनका सामना एक भालू से हो गया विक्ति को भालू से जरा भी डरने या घबराने के ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि उनके साथ उनका वफदा डॉग मारेले जो था मारेले ने भालू को देखते ही उसे पचाडने की खुशिश शुरू कर दी कुछी देर तक डॉग से मुकाबला करने के बाद डॉग की हिमत देख भालू भी घबरा गया और चुपचाप अच्छे बच्चे की तरह एक जगे खड़े होकर माले और डॉग मारेले को जाने दिया अब जरा एक नजरी इस क्लिप पर भी डाली जिए जिसमें दिखा गया कि एक बाग किसे जू में गाए का पिशा गर रहा था और गाए उससे बचते होई सामें मुझोद एक फैन से टकरा जाती है लेकिन फैन से टकराते ही गाए की खोबड़े सा टक जाती है और वो उल्टा बाग को ही दोड़ा देती है एक लड़ाई के दोरान ताकत ज्यादा कारगर होती है या फूर्ती ये बात आप मार्श 2020 के दोरान श्ट्रिल लंगा के उदा वाला वाय में रिकूर्ड हुई इस क्लिप में समझने वाले है क्लिप में आप देखेंगे कि एक बढ़का वा हाती कुछ टूरिस्ट के कारों के पास खूंग रहा था इसी दोरान उसके पास एक अवारा डॉग पहुंचता है और उसे देखर भौंकने लगता है अब डॉग को अपनी और भौंकते देख हाती जनाब और ज़्यादा भढ़क जाते है और डॉग पर हमला करने की कुछिच में जूट जाते है लेकिन डॉग अपने छोटे आकार के चलते हर पार उसे बच निकलता है काफी सारी कुशिचों के बाद भी हाती डॉग को टच तक नहीं कर पाया और शान्त होकर घड़ा हो गया अब यहां डॉग हाती को कोई नुकसान तो नहीं पहुँचाया लेकिन धगा कर शान्त करने में सफल जरूर हा किसी को छूटा जानकर उसे तंग करना सिवाय मुर्कता के और कुछ भी नहीं है क्योंकि एक छूटा सा पक्षी हाती जिसे विशाल का जीव तक को नाचने चाह सकता है एक नजर इस क्लिप पर भी डालीजी जिसमें दिखा गया कि मॉनिटर लिजर्ड एक विशाल का मगरमच के जबड़े में फस गया और फड़फडाने लगा ये तो जिनाब खुश किसमत धे की कुछ देर मशकत करने के बाद वो मगरमच के दातों की बीट जगया बनाते वही उसे चूटने में सफल रहे और जिन्दा बच निकला बागी एक मगरमच के ताकतवर जबड़े में जाने की बाद मॉनिटर लिजर्ड का जिन्दा बच पाना मुश्किल था अप्रैल 2022 के दोरांट फ्लोरिडा के लेक हॉलिंग्सवर्थ में शिकार की खोज में खुम रहा एक सांप हैरोन यानि कि बगुले की चपेट में आ गया और खुच शिकार बन गया सांप ने बगुले के पैरों में अपनी पूंचू जाकर छूटने की कुशिश भी की लेकिन बगुले ने उसका सर इतना कसकर पकड़ा हुआ था कि लाग कुशिशों के बाउजूद भी वो छूट नहीं पाया कुछ इसी प्रकार यहां भी एक बहादूर डॉग ने अपने घर में उसे भालो को दुम दबा कर भागने पर विवोश कर दिया ये दो डॉग्स आराम फर्मा रही बिल्ली को परिशान कर रहे थे लेकिन तभी अचानक से बिल्ली भड़क जाती है और एक डॉग को पाने में धका देकर दोनों को एक ही बार में सबक सिखा देती है कुछ साई बिल्ली किस तरह अपने जान के दुश्मन डॉग्स को मात दे सकती है ये तो आपने अभी-भी दिखा लेकिन अब हम आपको दिखाएंगे कि कैसे एक बिल्ली को ओवर कॉंफिडेंस दिखाना भारी पड़ गया और विचारी आगे कुआ पीछे खाये वाली परिस्ति में फस गई ये बिल्ली खुद को मुर्गे से ताकतवर समझते हुए उससे लड़ाय करने निकल तो पड़ी लेकिन फाइट चुरू होनके कुछ सेकंड्स में ही मुर्गे ने बिचारे की अकले ठिकाने ला दी एक नजर इस बिल्ली पर भी डाली जी जो गुड़ों की तबेले में घुसकर उन्हें परिशान कर रही थी और चेताओं ने मिलने की बात भी गई नहीं नतीज़त ने एक घुड़े ने बिचारे को पीट से पकड़ा और उचाल कर फेंक दिया खैर बिल्ली को अपने लचीले शरीड के चलते चोड़ तो नहीं लगी लेकिन सबक अच्छा खासा मिल गया अगस्ट 2018 के दोरान करना टके नागर होल टाइगर रिज़ों में एक बाग का सामना रास्ते में बैठे एक विशाल काय अजगर से हो गया बाग ने एक बार के लिए तो अजगर को पगड़ने की कुशिश की लेकिन अजगर ने जैसे ही वापसी हमला करने की कुशिश की तो जनाब दुमदवगर वापस चलते दिखे और शायद वास्तों में समझदारी भी इसमें थी क्योंकि अजगर के ताकत वर कुंडली और दोस्त की पीट पर लटा कर जान मचाते दिखे अक्टूबर 2015 के दोरान न्यूयोक की ब्रूकलिन शहर से वाइरल हुई इस क्लिप में आप दिखेंगे कि कबू तक चुही को कमजोर समझकर उससे लड़ाई करने जमीन पर पहुंच तो गया लेकिन बिचारे की दुरभाग इसे चुहा इतना अक्रमक और सहसे निकला कि जनाम ने उल्ड़ा उसे ही लपेडे में ले लिया और काट काट कर उसकी जान ले ली मगरमच के डैथ रोल के बारे में तो शायद आप सभी भली बाती जाते होंगी ये इतना खतरनाग होता है कि इसके चपेट में आने की बात बड़े बड़े जीयों की हड़ी पसली एक हो जाती है लेकिन कई बार ये सूपर पावर मगरमच की परजाती को भी भारी पड़ जाती है जिसका एक निमुनाब सितंबर 2021 के दोरान साउथ अफरिया के क्रूगर नैशनल पार्क में रिकोंगी इस क्लिप में देखने वाली है यहाँ दो मगरमच की आपस में लड़ाई चल रही थी लेकिन इसी बीच एक मगरमच ने दूसरे मगरमच की पूछ पकड़ कर ऐसा डैथ रोल मारा कि दूसरा वाला बिचारा चाहा कर भी कुछ नहीं कर पाया और पीट में भैंकर दर्द लेकर 9-211 हो गया यह डोग जनाब एक गूस के गुसे से अंचान थे और मालिक को साथ देख उस पर हमला करने के लिए भौगने लगे लेकिन मालिक लड़की गूस जैसे आकरामक पक्षियों के गुसे से भाली माती वाकित थे जिसके जलते बिचारे डोग को कुछ इस तरह से खीजते होई भाग निकली एक नजर इन डोग महाशेवर भी डाली जिए जिसने एक पौर्गी पायन को कमजोर समझा और चोटा जीव समझने की गलती की और निकल पड़ा उसका शिकार करने नतीजेतन बिचारे का पूरा मून नुकीली कांटो से सन गया और जनाब मून उतारकर मालेक से मदद मांगते होई दिखाई दी मगरमच एक ऐसा जीव है जिससे जंगल के लगबग सभी जीव खौफ खाते हैं लेकिन नौमबर 2010 के दोरान अमेरिका में किसे जगए एक मगरमच चहरी बिल्ली को डुराने उसकी करीब पहुँचा लेकिन बिल्ली इतनी जदा जिद्धी और सासी थी उसे फरक तक नहीं बढ़ा कि एक मगरमच उसके करीब पहुँच चुका है यह देख बिचारा मगरमच भी चक्कर में पढ़ गया कि यह साला चकर का है बिल्ली को मेरा यानि मगरमच का भी खौफ नहीं है जनाम ने एक दो बार उसके तरफ हमला करने की कुशिश भी की लेकिन बिल्ली एक बार भी उसके हाथ नहीं आई और नहीं घब रही इन दिनों राजस्तान के रंधम बोर्ट टाइगर एजोर में रिकूर्ड हुई ये क्लिप भी जमकर सुरक्यां बटो रही है जिसमें दिखा गया कि एक डॉक जंगल में सो रही बाग के सामने भूग रहा था और उसे नहीं से उठा देता है अब ताकत के मामले में दोनों ही जीव एक से बढ़कर एक है ऐसे हालात में जीत अक्सर उसकी होती है जो ताकत के साथ साथ बुद्धी भी समान रूप से काम लेता हूँ और बुद्धी के मामले में हाती गेंडों से कहीं ज़्यदा आगे माने जाती है हाती गेंडे से सीधी लड़ाई करके दोनों का नुकसान करवाने की बज़े अपनी सून्ट से एक लकडी का टुकडा पकड़ कर गेंडे को डराने लगा कुछ देर तक जब गेंडा इससे नहीं डरा तो जिनाम ने लकडी को गेंडे की तरफ कुछ इस तरह से फेक कर मारा कि मानो कोई बम ही फेका हो हैरानी की बात तो यह है कि लकडी को अपने पास गिरता देख गेंडा डरा भी कुछ इस तरह है कि मानो हाती ने कोई बम ही फेका हूँ वैसे आपको क्या लगता है हाती ने बुद्धी का इस्तमान नहीं किया होता तो यहां लड़ाई में जीत किस की होती कॉमन बोक्स में ज़रूर बताना ओटर्स यानी उद्विलाव पानी में रहने वाले सबसे आकरामक जीवों में से एक है ओटर एक मगर मच्टक को आराम से मात दे सकते हैं ये बात तो आप और हम सभी जाते हैं लेकिन ये मॉनिटर लिजार्ड बिचारी इस बात से भी ख़वर थी और ओटर्स की तालाब में शिकार ढूनने पहुंच गई नतीजे तन ओटर्स ने उसे घेर लिया और खौफ का असनी मंजर दिखा कर चले गई कुछ इससे प्रकार यहां भी एक विशाल गाय चिपकली ओटर्स के तालाब में पहुंच तो गई लेकिन ओटर्स का गुसा देख दिवार पर चड़कर कापना शुरू हो गई